तो यह जो बड़ी वाली इस पोकेट है यह मारी पीछे ड्रम में लगती है अब इसको लगाने के लिए सिंपल सा बिलकुल तरीका है इसको इस तरीके से लगा देना यहां पे 42T लिखा हुआ है तो इसको हमको रख देना उपर की साइड में कुछ इस तरीके से बिठाना इसक इस तरीके से मैच कराकर इस हाफ एकसल को लगाना और यह आफ एकसल में क्या हुआ है मैं आगे बतांगा आप लोगों को वीडियो में फ्रेंट वाली इस पोकेट इसमें जो दाती वगरम गिन लेता हूं और इसको लगाने का सिंपल सा तरीका साफ्ट में कुछ इस तरीके तो इसके जो खाचे होते हैं उनमें मिला के बिठा दोगे तो यह बैट जाएगी देखो यह बैट गई अब इसको गेर में डालना है उसके बाद पट्टी को लगाना और फिल बोल्ट को टाइट करना है हेलो गाइज विलकम बैक टू माई चैनल टेक्नोज बाइक व्लोग मेरा नाम है इंतियाज होप करता हूं सारे बाई बढ़िया होंगे मैं भी बहुत बढ़िया हूं वीडियो को कर दो लाइक और चैनल को कर दो सब्सक्राइब आज मेरे पास हीरो की पैसन प्रो एपी डीव बाइक और इस बाइक में चैन इस पोट्डर चैंज होने वाली है किको इसकी जो चैन इस पोक्ट पूरीख्राब हो चुकी है बिलकुल खत्मी हो चुकी चैन इस पोकेट को आप लोगों दिखाता हूं देखो यह एक तो यह बैट के नहीं चल रही है यहां पर दाते में द करश आपस्तों कंड नियुम्त सर्व स्कस्सित तो यह को अपकर को अगया से किल और यह जारा में झाल लिए को करते भी है beslेया हो घृँ चैंज करने भी चाल जाएगां करनाहीं हैं खुल सेसे खोलते हैं ृt निकलते हैं खोलना थार F यह पीए घृड़ों आ उैस मैघ मेरना की ती हो जाएगा और इस पट्टि को घुमा के इस तरीके से निकालेगां यह अब इसकी spocket ये हो गई बाहर ये ये भी बिल्कुल पतले पतले दाते हो गए ये भी खत्मी हो चुकी है समझ ले ना और अब इसकी पूरी cleaning होगी क्यूंकि नई चैनी spocket डालना तो ये फूरा clean होगा ये सारा कुछ जितना भी है और rear wheel खुलेगा इसकी spocket खुलेगी चलो इतना काम कर लेते हैं फिर आगे आप लोगों को दिखाते हैं आभी मैंने रियर वील खोल दिया इस प्रॉकेट पूरी कंप्लेट हप के साथ खोल दिया फ्रेंट वाली स्पॉकेट खोल के इसकी क्लीनिंग कर दिया है देखो प्रवाइचान इसमया फिटिंग कैसे करना वह आप लोगों को बताते हैं चार बॉल्ड को बाहर निकालती है यह चार उद्रर नंबर के पाने से खोलनेना खोल जाती है इस तरीके थे इस पॉक्षित यह बाहर हो गई इस पॉक्षित को साइड में रखते हैं और नई जो इस इसे बाहर निकाल लेता हूं यह हमारे इसमें सायद दो इस पोकेट हैं फ्रेंट और रियर दोनों इस पोकेट हैं चैनल अलागए इसमें डबे में यह देखो इसकी क्वाल्टी जो दामन की क्वाल्टी वो ऑप्र बहुत बढ़िया आती यह देखने में भी अच्छी लगती मतलब 42 दार्टे हैं इस चाइनिज पोकेट में इसके जो चार बोल्ट है इस तरीके जब इठा लेना है और इसमें देख लेते हैं चलो इसमें भी देखते हैं कितने टी हैं जो पुरानी वाली इस पोकेट है उसमें नए वाले में कितने टी हैं इसमें दिखाता हूं मैं आप लोगों को यह देखो नंबर आप लोगों को दिख रहा होंगे यह देखो पर इसमें टी नहीं समझ में आ रही है यहां पर देख लेते हैं इस जगे पर यहां पर भी नहीं है और यहां पर देखते हैं यार इसमें टी लिखी मैं ये पुलन टाइट नहीं करेंगे इसे बाक में लगाने के बाद चारों को टाइट करेंगे मीचक три knife नो भी लगाते हैं और इसको नहीं कजускा नहीं दिखाओंग ओटाओं है और गिसांसों कहनते हैं और जैन पॉकेट फ्रेंट पॉकेट लगाते हैं और यहां पे परने क्लिनिंग किया देख लो चैनल नए इसी तरह और कि यह चलो इसको गिंते हैं यहां से एक दो तीन च्यार पाथ छे साथ आत नो दस गैरा बारा तेरा चौड़ा चौड़ा टीए फ्रेंट वाली में 14 टी चौड़ा टीए और रियर वाली में 42 बैलिस्टी यह चलो इसको बिठाते हैं यह बैट गई अब इसकी जो पट्टी वह पुरानी वाली ही लगेगी नई वाली नहीं लगेगी क्योंकि नहीं आती नहीं है इसमें थी नहीं रोलन में साथ होती है लेकिन डायमन में नहीं होती है चलो इसको लगाते हैं पट्टी को यहां पर उच्छे इस तरीके से लगा कि इसे घुमा दोगे यह होली मैच हो चा के पास करने तध़ के रोट गाया था कि रहें वाली चेंट कंप्लीटि ऊग्जाल वाली इन प्रेंटॉ seperti जो बहुत जादा एक्सलों लंबा व्लाज वह निकला था इसी के वजय से यह अफड आप जो मैंने इसे भे खोलना कि बॉल्ट भी बहुत ज्यादा टाहिड टाहिट लगा बाहर निकला था बोल्ट तो अभी हम लगात को तो टाहिट को तो एन्हेही कर दो यह उपर गड़ेगा लेकिन नीचे वाला चोटा बड़ा ये वाला पोर्सन नीचे एगर येवाला पोर्चन चोटा बड़ा हुआ तो विल जाम हो जाएगा फुल टाइट करोगे तो यह चीज समझ लेना हाप एकसल को लगाते हैं चलो निकल गया वापस से इसे लगा देते हैं और एक चीज जाद रखना इसकी स्पोकेट की जो बैरिंग है बैरिंग मैंने पहले चेक कर लिया बैरिंग बिल्कुल सही है यह चीज ध्यान पर ली लगाना तो मैं इससका लगाता है सबसे पहले चैन को चड़ा लिया इस के यहां पर लोक को लगाते हैं यह कुछ यह लग गाया के सcketट आप इस नीचे करते हैं इसकी जो बाहर की पट्टि है वह लगातें यह लाग्ट को पकल कर रहे हैं पीछ प्लाट से इसे लाग कर देते हैं कि चलो कि I finance ish थोड़ा सब बैंड करना चाइन को और लोक को को यहां तो लास से लोक बहुत अराम से बढना बहुत जल्द गहाई मत करना बिल्कुल अराम से बैठ गया सै बैठ गया बहुत जादा चैनलू जे थोड़ा से चैन को यहीं पर वाइक कोड़िया मैंको गार मैं डालत ओर डाल दित्हुक्त कर एक्डर उससे च्रीच यहां पांड पर चाइट मकसित्काहिके तक workforce और जांड पूर प्रॉड कर को आइडा कर लेना बाद में फिर पूइर प्रोबलम हो जाती कस्टूमर को चलो सब्राइब को मैंने फिटंग कर लिया शेन अरजेस्ट हो गई है यह के लुदाब यह अरलक मेंध सथे को यह शेस्ट का दोर फारब्यू त वह यह कूल यह दोर ठूलक हैनक और इसमें लूब जो है लगा हुआ है कमपनिक तरफ से लूब लगा हुआ है तो इसमें कुछ भी नहीं लगाएंगे हम सिर्फ चैन कवर लगा के फिटिंग कर देंगे चैन में कोई भी छेड़काने नहीं करने माले हैं क्योंकि इसमें लूब बगार है लगा हुआ है सारी यहां पर जो इस पॉकेट बैरिंग होती वह भी चेक हो गई है वील की दोनों बैरिंग बहुत इंपोर्टन है यह तीनों बैरिंग चेक कर लेना वरना कस्टुमर कहीं पर भी खुलवाएगा तो फिर प्रॉब्लम हो जाएगी कस्टुमर फिर चला ही जाएगा आपके पासे क तो यह चीज तो चेकी कर सकते हैं कि बैरिंग खराब तो नहीं बाकि इसका जो चैन कवर वह लगाते हैं आप लोगों को यह इसकी थोड़ा दिखा देते हैं देखो एक तो डायमेंड रेसिंग गुरू चैनिस पोकेट है और यहां पर अगर लॉंग यहां पर चलो इस तर ससी प्लिन्डर में देख लेते हैं तुसाइड में क्या है यहां पर चैनिस प्रॉक्क इंड़ सुपर स्पलेंडर सुपर स्पलेंडर आई 3S पर लग जाएडिा सुपर Denbergल के इस पाये सन्प्र नियो स्मरेंडर प्लस पपलता सल्फ वाली-ड्र फैक्ष उसमं भी लग ज जाएगी इतनी सारी बाइकों में यह चैनुज पॉक्टे लग जाएगी आप लोग ठाख लान कर बाकी चलो यह वीडिया कांशी रही। एप लोग मुझे कंवन्स करक्पर बता कर ऑब है अभी तक आप